जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? बहुत ही अच्छे से आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। अब आप कहेंगे कि सर आप CRPF एएसआई को लेकर फिर से क्यों आ गए? तो मैं आपको बता देता हूं कि CRPF एएसआई में delhi high court ने अभी अभी एक फैसला सुनाया है, जिसमें उन्होंने बताया है कि ऊपरी एज में तीन साल की छूट दी जाएगी। अब आप कहोगे सर ये तीन साल की छूट क्यों, ये जो एज का रिलेक्शन तीन साल का मिला है ये क्यों मिला है? तो मैं बता देता हूं कि CRPF एएसआई की जो इससे पहले की जो भर्ती थी दो हज़ार सोलह में आई थी और दो हज़ार सोलह के बाद छह वर्ष बाद सीधी दो हज़ार बाईस लास्ट दिसंबर में इन्होंने भर्ती दी थी। तो इसी कारण क्या हुआ कि delhi high court ने फैसला सुनाया कि कुछ बच्चों के इनजस्टिस हो जाएगा, अन्याय हो जाएगा, इसी कारण उन्होंने क्या कर दी, ऊपरी आयु में तीन साल की छूट दे दी। और साथ में उन्होंने यह भी कहा है कि फॉर्म की डेट भी बढ़नी चाहिए, क्योंकि 25 जनवरी से पहले पहले, अभी तो तीन साल आयु वर्ग वाले बहुत ही बड़ी संख्या इस भर्ती में आपके साथ में शामिल हो जाएगी। मैंने आपको कहा था टाइपिंग टेस्ट से नहीं डरना है, इस कारण मैं आपको दो न्यूज और दे देता हूं साथ में कि पच्चीस जनवरी की एग्जाम की जो सॉरी पच्चीस जनवरी जो फॉर्म की लास्ट डेट थी वो अब आगे बढ़ जाएगी आपकी फॉर्म डेट भी, और संभावना है ज्यादातर कि आपकी एग्जाम की तिथि भी आगे चली जाएगी। एग्जाम की तिथि आप कहोगे सर आगे क्यों चली जाएगी, क्योंकि पच्चीस जनवरी से वापस फॉर्म भी रीओपन हो जाएंगे, इसके वैसे ओपन है अभी, लेकिन फिर से आगे डेट बढ़ा दी जाएगी। तो इस कारण मैं आपको बता देना चाहता हूं कि और भी आपके सामने सुनहरा मौका है, जिनको मौका नहीं मिला उन्हें मौका मिल चुका है। एग्जाम डेट भी बढ़ने की पूरी पूरी संभावना है। मैं तो आपसे कहता हूं जी जान लगा दो, मेहनत सेम का सेम ssc gd वाले सिलेबस पर आधारित है। टाइपिंग टेस्ट की चिंता मत करो, अगर आप दस घंटे रोजाना पढ़ रहे हो, दो घंटे साथ में टाइपिंग करते रहो, वरना पहले पेपर निकाल लो उसके बाद में टाइपिंग ही तो करनी है। तो एक बार मैं सभी को मोटिवेशन का साथ कहना चाहता हूं कि मां तेरे पसीने की हर बूंद को मोती से चमकाऊंगा, मां तू सपने प्यारे प्यारे देख पूरा करके मैं दिखलाऊंगा। चिंता मत करो, आप जीत जाओगे, आप मेहनत कर रहे हो, आपकी सफलता सुनिश्चित है, इस बात की मैं गारंटी देता हूं आपको। आप फॉर्म अप्लाई करिए, आप अवश्य इस भर्ती परीक्षा में सफल हो जाओगे, क्योंकि आप अपनी मेहनत पे विश्वास रखोगे और मेहनत कभी भी धोखा नहीं देती, ध्यान रखना। तो एक बार सभी को जय हिंद, जय भारत।